मौज़ेज नाजरीन, हमारे चैनल को सब्क्राइब करें और बेल के आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियो पहुंच सके आप तक सबसे पहले अकाइख पर जो इंतहाई न सिर्फ सुबूत है बलके मेरी 40 साला जिद्धो जहत का खुला मू बोलता सुबूत है इस से इंकार मुम्किन नहीं आपने मनाजर देखे होंगे इस्तक्बाल के मनाजर देखे होंगे मैं खेरात नहीं मांगूंगा वजीर आजम पाकिस्तान इमराणखन मैं खुद कशी करें लूँगा मगर आए मेंस के पास खेरात मांगने नहीं जाओंगा मैं बादशाहों शेजादों के पास धीक और खेरात मांगने नहीं जाओंगा आपने सब ने अपनी एकों से देखा आप आजाद मुल्क के वजीर आजम है कि चीफ अपार्मी स्ट्राफ है कोर कमांडर्स है आपको शरम नहीं होई कि इस्तखबाल कर रहे थे या भिकारियों की तरह से बिछे जा रहे थे जुके जा रहे थे लेटे जा रहे थे वद्दार अलता वुसैन भीक की खातिल लेट रहे हैं आई एमेप से वजीर आजम खु कोई एक वादा इस शक्स ने पूरा किया मैं अब आप से बताता हूं कि साओधी अरब में बगेर आ यानि आईन पाकिस्तान का आईन और पानून ये कहता है कि सरकारी मुलाजमत के बार दो साल तक आप जौब नहीं कर सकते लेकिन फौज ने हर दफ़ा आईन तोड़ा he can't karp journal है और अँ राहिल शरीफ अभी तक्रीर है अब इस माज कर रहा है कभी इस माज में दिखाने के लिए फूटो सेशन करा रहा है विडियो सेशन करा के कि जर्ब अश्म करूंगा जर्ब फला करूंगा जर्ब फला करूंगा जर्ब फला करूंगा अबी रिटायर मैंने साथी अरब के बादशा की खुलामी खुबूल कर ली और आइन तोड़कर वहां जाके दो साल रेस्ट करने के बजाए नौकरी कर ली साथी अरब में दूसरी तरफ आएसाई के शुजा पाशा ने दुबई में सेकुरिटी की नौकरी कर ली बगार दो साल का गैप दिय कि इनके लिए कोई कानून नहीं है कि आनि अस्टेलिया मेरा राजनल यह जनल बड़ी बड़ी बाते अदावे करते रहे रिटायर्मेंट के बाद क्यों रही पाकिस्तान में जो नैने फोजी बन रहे हैं उनको तर्वियत देने के लिए उनको अपना तजर्वा सिखाने के लिए मौजूद पाकिस्तान में क्यों नहीं रहे क्यों खांदान समयथ बाहर भाग के एस और इश्रत कर रहे